हेलो भाई दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी नौजवान अच्छे होंगे और सभी अपने ट्रेड की बहुत ही अच्छी शानदार तैयारी कर रहे होंगे। सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में जाने का तो मेरे दोस्त ये सेशन आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इसके अंदर दोस्तों हम आपको जनरल साइंस के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाते हैं। वो क्वेश्चन दोस्तों आज हमने यहाँ पर इंक्लूड किया है। माफी चाहते हैं आज हम क्वेश्चंस दोस्तों टाइप नहीं कर पाए, समय का थोड़ा अभाव था। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में जाने का तो बेझिझक होकर आप सेशन को अंत तक देख सकते हो। क्वेश्चन आपको एक से बढ़कर एक मिलेगा। और जो गर्ल्स इंडियन आर्मी की तैयारी करते हैं वो भी सेशन को ईमानदारी से देखिए, और टेरिटोरियल आर्मी की जो तैयारी करते हैं बंदे नौजवान वो भी इस सेशन को देखिए, क्योंकि आपका जो एग्जाम का पैटर्न है, एग्जाम का जो लेवल है मेरे दोस्त वो सेम है। आप बेझिझक होके सेशन को देखिए मेरे दोस्त। तो दोस्तों ज़्यादा बातें ना करते हुए हम अपने फाइनली सेशन की तरफ बढ़ते हैं। एक बार पुनः सभी नौजवानों को मेरा जय हिंद। जिस दोस्त ने लाइक नहीं किया लाइक कर देना और अपने तमाम अजीज मित्रों के साथ आप शेयर भी कीजिए ताकि उनको भी फायदा मिले। तो दोस्तों हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, ध्वनि की तीव्रता का मापक क्या है? और आप सभी ने राइट आंसर दिया है डेसिबल। बहुत ही अच्छा मेरे दोस्त। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत प्रवाह किस यंत्र से मापा जाता है? तो वोल्टमीटर, एमीटर, एनेमोमीटर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा मेरे दोस्त, विद्युत प्रवाह है ये मेरे दोस्त एमीटर से मापा जाता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, गति के दर में परिवर्तन को कहते हैं the rate of change of velocity is त्वरण, चाल, शक्ति या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल त्वरण, ऑप्शन ए इसका राइट होगा मेरे दोस्त, गति के दर में परिवर्तन को त्वरण कहा जाता है। बहुत अच्छा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है टेलीस्कोप का आविष्कार किसने किया? जेम्स वाट, रॉन्टजन या गैलीलियो। आज हम ऑप्शनों के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे मेरे दोस्त, क्योंकि थोड़ा समय का अभाव था। अगर हम क्लास नहीं लेते तो आप डी मोटिवेट हो जाते मेरे दोस्त, इसलिए क्लास लेना भी अनिवार्य है, क्योंकि आर्मी का रूल्स होता है मेरे दोस्त, समय के बड़े पाबंद होते हैं इसलिए। तो इसका राइट आंसर जो दोस्त ऑप्शन सी बता रहा है गैलीलियो, वो बिल्कुल सही बता रहा, बहुत अच्छा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार है और आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाने की संभावना है। क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, एक सामान्य स्वस्थ मनुष्य में रक्तचाप कितना होता है, यह आप सभी को बताना है। The blood pressure in healthy human beings is 80 से 120, 120 से 80 या 90 से 120 एम एम या 80 से सॉरी 100 से 120 एम एम। देखिए मेरे दोस्त इसका राइट आंसर होगा 120 से 80 एम एम एच जी। ठीक है, एम एम एच जी का यहाँ पर मेरे दोस्त अर्थ है मिलीमीटर ऑफ मरकरी। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त कि रक्त दाब को मापा जाता है, तो आपको उसका राइट आंसर देना है रक्त दाब मिलीमीटर ऑफ मरकरी में मापा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, हार्मोन का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों हार्मोन का जो उपयोग है ये दोस्तों मेटाबॉलिक कार्यों के लिए किया जाता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, यदि हीरा को जलाते हुए चारकोल में डाल दिया जाता है तो बनता है नया हीरा, कार्बन डाइऑक्साइड या मेरे दोस्त हीरा पिघलता है या परिवर्तन नहीं। तो C O two carbon dioxide option B इसका राइट होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, यूरेनियम में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? दो सौ पैंतीस upon ninety two. Uranium metal the number of neutrons is, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा एक सौ तैंतालीस। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, दूध की शुद्धता किस उपकरण से मापी जाती है? यह आप सभी को बताना है, हाइग्रोमीटर, बैरोमीटर, लैक्टोमीटर या वोल्टमीटर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा मेरे दोस्त, दूध की शुद्धता है ये मेरे दोस्त लैक्टोमीटर से मापी जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, दूध का जो सफेद रंग होता है ये कैसिन प्रोटीन के कारण होता है, ये भी आप ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भिंडी का वनस्पति नाम क्या है? Botanical name of lady finger is. तो दोस्तों इसका वनस्पति नाम होता है हिबिस्कस एस्क्यूलेटस, ये आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर में सबसे कठोर हिस्सा क्या होता है? डेंटाइन, एनेमल, केराटिन या हड्डी? बहुत अच्छा, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, दांतों का इनेमल होता है मेरे दोस्त सबसे कठोर भाग। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश का वेग होता है, स्पीड ऑफ लाइट is, बिल्कुल तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है दोस्तों प्रकाश का वेग। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग है रिकेट्स, बेरीबेरी, स्कर्वी या नियोलिन। देखिए मेरे दोस्तों, विटामिन से संबंधित आपके एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाएगा दो नंबर का, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा स्कर्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पोटेशियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र है K C L two P C L, K C L या के टू सी एल। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा K C L, potassium chloride. Next question की तरफ बढ़ते हैं मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है चेहरे में कितनी हड्डियां होती है? How many bones are there in the face. चेहरे में कितनी हड्डियां होती है? तो दोस्तों चेहरे के अंदर है ये चौदह हड्डियां होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? How many watts are there in one horse power. तो सात सौ छियालीस होते हैं दोस्तों एक हॉर्स पावर में। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, सबसे ध्वनि है ये सबसे तेज चलती है वायु में, इस्पात में, निर्वात में या जल में? तो मेरे दोस्त इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा स्टील, इस्पात में। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, विद्युत प्रतिरोध के नियम का प्रतिपादन किया था, यह आप सभी को बताना है, ओम, डार्विन, न्यूटन या and W Thomson. तो इसका राइट आंसर होगा ओम, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, डेसिबल एक इकाई है, Decibel is a unit of चढ़ाव, ध्वनि तीव्रता, ऊंचाई, स्वर या तीव्रता। तो इसका राइट आंसर होगा साउंड फ्रिक्वेंसी, ऑप्शन बी है यह मेरा दोस्त इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है मेरे दोस्त। न्यूटन की गति का तीसरा नियम किस में प्रयोग होता है? तीरंदाजी, अंतरिक्षयान, आंतरिक कम्बस्टन इंजन या पतंगबाजी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा स्पेस रॉकेट, स्पेस रॉकेट। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है? Which one of the following is used a fuel. तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? C O two, C H four, C H three O H या C H three C double one dash. तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा सी एच फोर। ध्यान रखना, मीथेन मार्स गैस भी कहा जाता है और ये बायोगैस या गोबर गैस में भी पाई जाती है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? यह आप सभी को बताना है। The chemical formula of caustic soda is NaCl, NaOH, NHCO3, KMnO4। बिल्कुल इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा NaOH। ध्यान रखना, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। और दोस्तों नमक का होता है NaCl, साधारण नमक का ध्यान रखना सोडियम क्लोराइड। और खाने का होता है NHCO3, sodium bicarbonate, जिसे आप खाने का सोडा या मीठा सोडा भी कह सकते हो। और KMnO4 होता है दोस्तों लाल दवा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 होता है तो इसका परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? बिल्कुल, If the atom of sodium has atomic number 11 then what is its mass? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा 23, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, इन्फ्लुएंजा बीमारी निम्न में से किसके कारण होती है? Which of the following cause and influenza disease? Bacteria, फफूंद, वायरस या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा मेरे दोस्त, इन्फ्लुएंजा बीमारी है ये वायरस के द्वारा होती है। बहुत अच्छा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, निम्न में से कौन सा तत्व या रसायन पौधों से प्राप्त होता है? Which of the following is product of plants? Quinine, aspirin, insulin या मार्फिन। बहुत अच्छा, ऑप्शन ए इसका राइट होगा दोस्तों, क्यूनिन है ये रसायन पौधों से प्राप्त होता है। बहुत अच्छा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, हीमोग्लोबिन में कौन सा खनिज लवण पाया जाता है? यह आप सभी को बताना है। Which mineral is found in haemoglobin? Phosphorus, लोहे, आयोडीन या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हीमोग्लोबिन के अंदर लोहे पाया जाता है, आयरन, ध्यान रखना, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्लेग फैलता है मच्छरों के द्वारा, सांपों के द्वारा, चूहों के द्वारा या कुत्तों के द्वारा? तो इसका राइट आंसर होगा चूहों के द्वारा, ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छा मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, हमारे शरीर का मुख्य भाग है रक्त, वसा, पानी या प्लाज्मा? तो इसका राइट आंसर होगा वाटर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, डीएनए कहाँ मौजूद होता है? आरएनए में, न्यूक्लियस में, प्लाज्मा में या न्यूक्लिक एसिड? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा दोस्तों, न्यूक्लियस में मौजूद होता है डीएनए, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैजा किससे फैलता है? यह बताना है, पानी, हवा, मक्खियां या मच्छर? तो इसका राइट आंसर होगा मक्खियों से फैलता है दोस्तों हैजा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सदिश मात्रा है? यह आपको बताना है। Which is a vector quantity? बिल्कुल वेग, option D velocity, option D जो बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा, बहुत अच्छा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन तेईस फरवरी 2020 Indain army exam में पूछा गया क्वेश्चन है, माचिस में कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाता है? यह आपको बताना है। बिल्कुल लाल फास्फोरस, ऑप्शन डी जो बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है। और अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो मेरे दोस्त आप प्यार से सेशन को लाइक कीजिए ताकि हमें भी मोटिवेट मिले और हम आपको और अच्छे शानदार क्वेश्चन प्रोवाइड कराएं ताकि आपकी सफलता के अंदर मेरे कोई दिक्कत ना हो मेरे दोस्त, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। आज हम क्वेश्चन टाइप नहीं कर पाए इसलिए आप थोड़े डिमोटिवेट मत होना सर, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी का क्वथनांक कितना होता है? The boiling point of water is, बिल्कुल ऑप्शन डी इसका राइट होगा, पानी का क्वथनांक है ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है? ये आपको बताना है। फ्लोएम, जाइलम, पत्ती या तना? बिल्कुल क्लोरोफिल है या पत्तियों में पाया जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। बात करते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टोमेटा कहाँ होता है? पत्ती की निचली तरफ की तरफ होता है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। बिलो साइड ऑफ लीफ, पत्ती की निचली तरफ होता है स्टोमेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ओम के नियम से कौन सा समीकरण संबंधित है? तो दोस्तों ये होगा आपका V बराबर I R, ठीक है, ध्यान रखना ऑप्शंस के अंदर थोड़ी मिस्टेक है। ओम के नियम से संबंधित है यह है दोस्तों V बराबर I R. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हंसाने वाली गैस कौन सी है? ये आपको बताना है। टेक्निकल 2018 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है मेरे दोस्त। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, ध्यान रखना, ठीक है। एन टू ओ होती है आसानी वाली गैस, जिसे नाइट्रिक्स ऑक्साइड या लाफिंग गैस भी कहा जाता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, गोइटर किसकी कमी से होता है? यह आप सभी को बताना है। कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, लोहे तत्व या आयोडीन? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आयोडीन की कमी से होता है मेरे दोस्त गोइटर, गलगंड, घेंगा, कोई भी नाम आपको एग्जाम के अंदर मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जेनेटिक्स का पिता कहा जाता है? यह आपको बताना है। मॉर्गन, सटन, बोबेरी या मेरे दोस्त मेंडल। बिल्कुल ग्रेगन जॉन मेंडल को दोस्तों जेनेटिक्स का पिता कहा जाता है, अर्थात आनुवांशिक का, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गोबर गैस में कौन सी गैस होती है? अभी हमने आपको बताया बिल्कुल मीथेन, मीथेन होती है दोस्तों गोबर गैस के अंदर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने का सही रासायनिक सूत्र है, correct symbol of gold is, बिल्कुल ए यू, बहुत अच्छा ए यू होता है मेरे दोस्तों, ऑप्शन बी इसका राइट होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, रात के समय पेड़ पौधे छोड़ते हैं, क्या छोड़ते हैं मेरे दोस्त? रात के समय ये सी ओ टू छोड़ते हैं भाई, ध्यान रखना, ठीक है। तभी तो कहते हैं कि रात के समय पेड़ों के नीचे नहीं सोना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान ध्रुव चुंबक आपस में क्या होते हैं? दूर जाते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्रेफाइट अपरूप है, किसका है ग्रेफाइट? तो ग्रेफाइट मेरे दोस्त कार्बन का अपरूप है, ध्यान रखना, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, चिकनगुनिया से फैलता है मच्छर के काटने से, चूहे के काटने से, या मकड़ी के काटने से, या मक्खी से? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा मेरे दोस्त, मच्छर के काटने से। और मेरे दोस्त बहुत से लड़के कमेंट करते हैं कि सर हमारा एग्जाम है ये 28 जून को होगा या फिर ये जुलाई के अंदर होगा, ठीक है। तो मेरे दोस्त हमें ऐसे लड़कों से भी कॉल मिलता है, प्राप्त होता है कि सर हम अपने बी आर ओ ए आर ओ गए थे तो वो हमें अभी 28 जून के लिए ही बोल रहे हैं, ठीक है ना। तो ये अभी आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पे ऐसी कोई सूचना नहीं मिली है। हालांकि सूत्रों के अनुसार यह सूचना मिली है कि एक मंथ यानी इस जून के महीने में आर्मी की कोई भी भर्ती नहीं होगी, आर्मी का कोई भी एग्जाम नहीं होगा। लेकिन यह सूचना नहीं मिली है कि आपका जो एग्जाम 28 जून को होने वाला था ये जुलाई में होगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट पे सूचना नहीं मिली है। हालांकि किसी किसी न्यूज़पेपर में भी आ रखी है कि एग्जाम जून में नहीं बल्कि जुलाई में होगा। लेकिन आप अपने A R O B R O के कॉन्टेक्ट में रहिए मेरे दोस्त, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। हमें दिन में 5 कॉल प्राप्त होते हैं तो उनमें से 3 तो मतलब ऐसे प्राप्त होते हैं कि सर एग्जाम है ये जुलाई में होगा, और 2 कॉल ऐसे प्राप्त होते हैं कि सर हमने अपने ए आर ओ कॉल किया था तो वो बोल रहे हैं कि एग्जाम है ये 28 जून को होगा। तो अभी मेरे दोस्त कंफर्म नहीं कह सकते, लेकिन आप अपनी तैयारी को मेरे दोस्त बरकरार रखिए, सिलेक्शन तभी मिलेगा। मैं आपको बार-बार कहता हूं, अगर ये मौका आपने अपने हाथ से गंवा दिया ना मेरे दोस्त तो वापस नहीं आएगा, क्योंकि बहुत से ऐसे लड़के हैं जो कॉल करते हैं सर लास्ट भर्ती है, हम ओवरेज होने वाले हैं। तो मेरे दोस्त ओवरेज होने वाले हैं या जिसकी पहली भर्ती है, क्योंकि आर्मी का बार-बार फिजिकल मेडिकल क्लियर नहीं होता, इसलिए आप जोश और जुनून के साथ और मेहनत के साथ मेरे दोस्त पढ़ते रहिए। एग्जाम आपका चाहे जुलाई में हो चाहे जून में हो, आपको एग्जाम देना है और फाइट करना है और वर्दी पहननी है। इतने दिन आपने इंतजार किया तो आप एक मंथ और इंतजार कर लीजिए मेरे दोस्त। कहते हैं ना मेरे दोस्त कि सब्र का फल मीठा होता है, तो इसलिए आप तैयारी करते रहिए, सफलता आपको डेफिनेटली मिलेगी। तो दोस्तों आज की क्लास आप सभी को कैसी लगी, हम इतना ही क्वेश्चन आपको करवाएंगे। कल हमारी बुलेट ट्रेन आने के 100% चांस है, तो वो क्लास आप मिस मत करना मेरे दोस्त। और अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो जाते जाते आप प्यार से दिल से सेशन को लाइक कीजिए, ताकि हमें मोटिवेट मिले और हम आपको और अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराएं, ताकि मेरे दोस्त आपकी सफलता के अंदर कोई दिक्कत ना हो। ओके दोस्तों, मिलते हैं आप सभी को वापस नेक्स्ट सेशन के साथ। आप सभी से जोश और जुनून के साथ तैयारी कीजिए।
वंदे मातरम। मिलते हैं आप सभी को वापस बुलेट ट्रेन के साथ। खुश रहिए, मस्त रहिए।